ओके, तो बच्चों एक बार सब लोग जल्दी से कमेंट करके मुझे बता दो क्या हम सब लोग लाइव हो चुके, क्योंकि आज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है, है ना। और विश्वास मानिए आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। जैसा कि आप लोग थंबनेल में ही देख पा रहे होंगे कि आज मैं आपके लिए क्लास जो लेके आया हूं वो इंजन के टॉप 50 क्वेश्चन लेके आया हूं। आपको बता दें इंजन एक ऐसा टॉपिक होता है जो ज्यादातर ट्रेड में आपको पूछा जाता है। स्पेशली अगर डीजल मैकेनिक की बात करते हैं, हम लोग ट्रैक्टर मैकेनिक की बात करते हैं या मोटर मैकेनिक व्हीकल की बात करते हैं, इसके अलावा फिटर वगैरह के जो कोर्स होते हैं उसमें भी हमारे इंजन के जनरल क्वेश्चन आ जाते हैं, है ना। तो आज मैं आपको इंजन के बहुत सारे कॉन्सेप्ट, बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कराने वाला हूं। ओके, तो पहले जल्दी से सब लोग एक बार फटाक से लाइव आ जाइए और जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए आपको मेरी ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है, फटाफट जल्दी बताइए, ठीक है। चलो तो बच्चों आज हम लोग क्या करते हैं कि एलपी टेक्नीशियन और जितने भी जीडीसी स्पेशल लोड है उनके लिए मैं आज आप लोगों के लिए कह सकते हैं कि इंजन के बेहतरीन टॉप 50 क्वेश्चन लेके आया हूं, है ना। तो आप मेरे साथ ये सॉल्व कीजिए, बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, बहुत ज्यादा आनंद मिलेगा, ठीक है। तो पहले फटाफट जल्दी से एक बार वीडियो को शेयर कर दो और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से जल्दी से सेशन को लाइक भी कर दीजिए, है ना। बच्चों इसके अलावा एएलपी टेक्नीशियन का कंप्लीट फाउंडेशन बैच जो कि माई पाठशाला एप्लीकेशन पे है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। बच्चा खास बात यह है कि इसमें आपको बेसिक साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग भी मिलेगा इस कोर्स में, फाउंडेशन बैच में, और इसके अलावा आपको ट्रेड भी मिलेगी सिर्फ और सिर्फ आठ सौ चौसठ रुपए में, है ना। तो माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, मैं नाम लिख दे रहा हूं एप्लीकेशन का, माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और डाउनलोड करने के बाद कूपन कोड लगाइए योगी टेन, योगी टेन कूपन कोड लगाने के बाद आपको ये बैच सिर्फ और सिर्फ आठ सौ चौसठ रुपए में। ओके, चलो मैं शुरुआत करता हूं जल्दी से पहले क्वेश्चन से। ये रहा आज का पहला क्वेश्चन, है ना। मैंने सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही उठाए जिससे आपको ये अंदाजा हो सके कि हमारे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। संदीप वेरी गुड, खुश, क्या बात है। थोड़ा एक बार सब लोग सेशन को शेयर भी कर दें फटाफट। बताओ, पिस्टन की गति को नियंत्रित करने वाले इंजन का मुख्य शाफ्ट क्या है, है ना। मतलब इन्होंने बोला है कि जो पिस्टन की गति को नियंत्रित करे, आप मुझे बताओ इनमें से वो कौन सी शाफ्ट है जो पिस्टन की गति को नियंत्रित करती है। अच्छा बच्चों, आप लोगों को इंजन का जो बेसिक डायग्राम होगा वो आपको क्लियर होना चाहिए। ये हमारे इंजन का बेसिक डायग्राम होता है और इसी से कह सकते हो कि पूरे इंजन की वर्किंग को समझा जाता है। ये हमारे इंजन का बेसिक डायग्राम है। ओके, अब आप मुझे बताओ ये पिस्टन जब आगे पीछे चलता है तो इसकी मेन गति कहां पर पहुंचती है? सर इसकी मेन गति पहुंचती है क्रैंक शाफ्ट में।
पहुंचती है ना, है ना। तो बच्चों एक बात बताओ, इसका सही आंसर किसके साथ जाना चाहिए? सर क्या एक्सेल होगा? गलत सर। ड्राइविंग शाफ्ट होगा? गलत। बच्चों ये जो कैम शाफ्ट है ना, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट शाफ्ट होती है। अभी आगे चलते मैं बताऊंगा कैम शाफ्ट का रूल क्या है। बच्चों कैम शाफ्ट का मेन यूज पता है क्या होता है? वॉल्व ऑपरेट करने में है। तो वॉल्व ऑपरेट करने में हम लोग मेनली कह सकते हो कैम शाफ्ट का इस्तेमाल करते हैं। अगर क्वेश्चन ये आ जाए कि वाल्व को किस शाफ्ट से ऑपरेट किया जाता है, तो आप बताइए कैम शाफ्ट। लेकिन पिस्टन की जो गति होती है वो किससे ऑपरेट की जाती है, तो कह देना वो निर्धारित की जाती है हमारी क्रैंक शाफ्ट से, ऑप्शन नंबर सी के साथ। बोलो दोस्त, बात सबको क्लियर है ना? सबको क्लियर हो गया? पहले क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना चाहिए। वाल्व को ऑपरेट करने वाली शाफ्ट पूछी जाती तो फिर आपको आंसर देना है कैम शाफ्ट के साथ। अरे अब ये सवाल देखो कब पूछा गया, आरआरबी रांची का सवाल है, ये लीजिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन, पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर सेकेंड का उत्तर क्या होना चाहिए, पढ़िए। Yes Sandeep, very good. Amar Bharti MD Sandeep. अरे the compression ratio of an IC engine, IC engine का बताइए कंप्रेशन रेशियो क्या होता है, बहुत बढ़िया सवाल है। और ध्यान रखना कंप्रेशन रेशियो हर बार पूछा जाता है, इसको याद कर लो। हाँ बच्चा, फिटर में भी इंजन के क्वेश्चन आते हैं, तो जो फिटर वाले हैं वो भी क्लास ले सकते हैं। सुनिए, जब हम लोग किसी इंजन का बोलते हैं कि किसी भी इंजन का भाई साहब कंप्रेशन रेशियो क्या होता है, डेट मींस आरसी क्या होता है, कंप्रेशन रेशियो क्या होता है, बताइए क्या होता है। तो कहना किसी भी इंजन का जो स्वेप्ट वॉल्यूम होता है और उसका जो क्लियरेंस वॉल्यूम होता है, यानी टोटल वॉल्यूम ऊपर, टोटल वॉल्यूम ऊपर और बच्चा क्लियरेंस वॉल्यूम नीचे, है ना, टोटल वॉल्यूम ऊपर क्लियरेंस वॉल्यूम नीचे, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं सर, कंप्रेशन रेशियो बोलते हैं। तो total cylinder volume to clearance volume, ये देखिए ऑप्शन नंबर बताइए किसके साथ जाना चाहिए, बी वाले उत्तर के साथ जाना चाहिए। फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है सर, फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। आरसी बराबर होता है टोटल सिलेंडर वॉल्यूम और डिवाइड बाई बताइए क्या हो जाएगा हमारा clearance volume, VS plus VC divide by VC. Okay, तो ये हमारा कहलाता है कंप्रेशन रेशियो। बच्चा कई बार तुमसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पेट्रोल इंजन का बताइए कंप्रेशन रेशियो कितना होता है, है नॉर्मली, और बताइए diesel engine का कंप्रेशन रेशियो कितना होता है। चलो आंसर जल्दी से मुझे बताइए, पेट्रोल इंजन और diesel engine का कंप्रेशन रेशियो कितना होता है, है ना। तो बच्चों याद रखना पेट्रोल इंजन का कंप्रेशन रेशियो 6 से 12 होता है और diesel engine का कंप्रेशन रेशियो को पूछे तो 16 से 22 होता है, 16 से 22। तो दोनों इंजन का कंप्रेशन रेशियो याद कर लो, ठीक है। बोलो भाई बात सबको क्लियर है ना? हाँ, निकासी के कुल सिलेंडर की मात्रा, अच्छा सॉरी वो हिंदी थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है, कोई बात नहीं। Total cylinder volume to clearance volume साफ साफ नजर आ रहा है। दोनों का कंप्रेशन रेशियो याद कर लो, पेट्रोल इंजन का ध्यान रखना 6 से 12 है और diesel engine का ध्यान रखना 16 से 22 है। बोले भाई याद हो जाएगा ना। अच्छा अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल बताओ, ये आरआरबी गोरखपुर एएलपी 2007 का सवाल है, आंसर दीजिए। तीसरा नंबर क्वेश्चन पढ़िए।
हाँ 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 मैंने देख लिया, मैंने देख लिया, लेकिन फॉर्मूला आप सबको क्लियर होना चाहिए, VS plus VC divide by VC होता है, है ना। और कई बार देखो इसमें क्वेश्चन भी बन जाता है, कह देगा कि अगर वीएस डिवाइड बाई वीसी हमारा 9 है तो बताइए कंप्रेशन रेशियो आरसी कितना होगा। ऐसे न्यूमेरिकल भी छोटे छोटे बन जाते हैं, है ना, तो वो भी आपको रेडी करना पड़ेगा। बताइए स्ट्रोक की लंबाई और ic engine, है ना, stroke length of an IC engine, किसी ic engine में स्ट्रोक की लंबाई किसके बराबर होती है? बच्चों आपको मैं बता दूं, जैसे कि मान लीजिए ये हमारा रहा सिलेंडर और पिस्टन, है ना, तो बच्चों जो सिलेंडर और पिस्टन होता है ना, या पिस्टन होता है सर, वो एक निश्चित लंबाई से आगे नहीं बढ़ पाता, एक निश्चित लंबाई में ही कह सकते हो मोशन करता है। इसी निश्चित लंबाई को हम बोलते हैं स्ट्रोक लेंथ एल, है ना, इसे बोलते हैं। याद रखना पिस्टन जिस निश्चित लंबाई को ट्रेवल करता है वो स्ट्रोक लेंथ कहलाती है और वो आयतन कहलाता है स्ट्रोक आयतन, और ये कहलाता है हमारा क्लियरेंस वॉल्यूम वीसी, है ना। बोलो इतनी बात सबको क्लियर है ना। अब बहुत ध्यान से सुनना बच्चों, जो स्ट्रोक लेंथ एल होती है ना, वो याद रखना रेडियस की डबल होती है। सर एल बराबर कितना होता है? सर एल बराबर होता है two R, twice the crank radius, twice the crank radius. ये इस प्रश्न का सही आंसर भैया, एल बराबर टू आर होगा। हाँ ठीक है भाई, बात सबको क्लियर हो रही है ना। तो ऑप्शन नंबर बताइए किसके साथ जाना चाहिए, सी वाले उत्तर के साथ जाएगा। चलो भाई बताइए जल्दी से आंसर जल्दी से दीजिए, देखते हैं कितने लोग इस सवाल का सही आंसर देते हैं। यह आरआरबी मुंबई का सवाल है, बताओ फटाफट जल्दी से पढ़िए और थोड़ा एक बार सेशन को शेयर भी करते रहो फटाफट से। जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक भी कर दीजिए और बताइए इस सवाल का सही आंसर क्या होना चाहिए। Which does not constitute the theoretical cycle for the working of a practical IC engine, है ना, जो एक व्यवहारिक ic engine के काम के लिए सैद्धांतिक चक्र का गठन नहीं करता। आपको बताना है कि इनमें से कौन है जो ic engine का गठन नहीं करता, है ना। देखो भाई लैंग्वेज मैंने नहीं बनाई है, एग्जाम में ऐसे ही लैंग्वेज पूछी गई है और इसीलिए मैं ऐसी लैंग्वेज लेके आया हूं, ठीक है। अब देखो ध्यान से बच्चा, जो ऑटो इंजन ऑटो साइकिल होता है ना सर, ऑटो साइकिल जो है जिस इंजन पे काम करता है that is called petrol engine. तो कहना पेट्रोल इंजन जो है वो ऑटो साइकिल पे काम करता है। ओके, diesel engine जो है वो तुम्हारा कह सकते हो डीजल साइकिल पे काम करता है, diesel engine. इसी तरीके से बच्चा एक और इंजन होता है हाई स्पीड diesel engine, और high speed diesel engine dual cycle पे काम करता है। ये सबको याद है नहीं याद है? लेकिन ध्यान रखना एरिक्सन जो है ये ic engine वाला नहीं है, क्योंकि ये तीनों ऊपर वाले तीनों सर एक तरह के ic engine है, इंटरनल कंबशन इंजन है, है चलिए बात सब लोग क्लियर हो रही है, एक बार सब लोग कमेंट करके थम्स अप करके मुझे बताओ, ये बात सब लोग क्लियर हो रही है ना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और कई बार ये क्वेश्चन डायरेक्ट भी पूछा जाता है कि पेट्रोल इंजन किस साइकिल पे काम करता है, diesel engine किस साइकिल पे काम करता है, हाई स्पीड diesel engine किस साइकिल पे काम करता है। तो साइकिल भी आप लोगों को बच्चा याद करने पड़ेंगे। ये लीजिए, ये लीजिए क्वेश्चन नंबर पांचवा, फटाफट जल्दी से पढ़िए और बताइए क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट उत्तर क्या होना चाहिए। देखते कितने बच्चे देते हैं, आंसर दीजिए। ओके, मंजीत सिंह, प्रिया, संदीप। अच्छा मुझे लगता है आज जो है ना सारे के सारे डीजल मैकेनिक वाले हैं। देखो जब मैंने फिटर की क्लास ली थी तो बच्चे बहुत ज्यादा थे, लेकिन मुझे लगता है कि डीजल मैकेनिक और ट्रैक्टर मैकेनिक के जो स्टूडेंट है वो थोड़ा कम है, है ना, इसलिए बच्चे कम है। चलो, which type of engine most car है, आप बताओ ज्यादातर कार में कौन सा इंजन होता है? बच्चों जितनी भी हमारी कारें होती है ज्यादातर कारों में कैसा इंजन होता है? अरे तो बच्चों ध्यान रखना, ज्यादातर ये यूपी ट्रिपल एस सी ट्रेसर 2015, ज्यादातर कारों में ध्यान रखना फोर स्ट्रोक इंजन होते हैं और फोर स्ट्रोक के साथ साथ वो पेट्रोल भी हो सकते हैं सर, डीजल भी हो सकते हैं। भाई कार में देखो पेट्रोल भी होता है, डीजल भी होता है, है ना, तो फोर स्ट्रोक जरूर होंगे। तो सही आंसर बताइए कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी के साथ, ऑप्शन नंबर बी के साथ। बच्चों कार में आजकल तो पेट्रोल भी आने लगे, डीजल भी आने लगे, लेकिन अगर यही बाइक में पूछा जाता कि बताइए बाइक में कौन सा इंजन होता है मेनली, तो कह सकते हैं बाइक में होता है four stroke petrol engine. Sir four stroke petrol engine ये हमारे बाइक के इंजन का नाम है, है ना। बच्चा एक बात और देखिए, इसके बाद अगर मैं आपसे पूछूं मोपेड, सर मोपेड बताइए उसमें कौन सा इंजन होता है, तो कह देना जो हमारी मोपेड आती है विक्की लूना जो आप कहते हैं वो होता है टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन, है ना। दूसरी बात सुनिए बच्चों, जो बाइक और जो है मोपेड होती है ना, ये हमारे कह सकते हो सिंगल सिलेंडर इंजन होते हैं। क्या होते हैं बच्चा? कह देना ये हमारे होते हैं सिंगल सिलेंडर इंजन, यानी इसमें जो है सिर्फ और सिर्फ एक सिलेंडर होता है, इस बात को याद रखना। जबकि जो कार होती है सर वो बताइए कैसे सिलेंडर इंजन होते हैं, मल्टी सिलेंडर इंजन होते हैं सर, इसमें बहुत सारे सिलेंडर इस्तेमाल किए जाते हैं, मल्टी सिलेंडर इंजन होते हैं। बताइए बात आपको क्लियर है ना? तो हर एक चीज को आपको कायदे से समझना है, ऐसा नहीं कि फर्जी में हमने कुछ भी याद कर लिया। हाँ हाँ, क्योंकि चीजें जितनी सफिशिएंट और जितना सही तरीके से आप पढ़ोगे ना एग्जाम में उतना ही कम कंफ्यूजन होने वाला है आपको, इस बात को याद रखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल बताइए जल्दी से इस सवाल का सही आंसर, है ना। बच्चा सवाल बोला जा रहा है ऑटो साइकिल पे बताइए जो पेट्रोल इंजन काम करता है उसकी लिमिट क्या है, यानी ऑटो साइकिल जो है पेट्रोल इंजन पे काम करेगा तो बताइए उसकी क्या लिमिट है, मतलब आरसी क्या है। ओके थ्योरी का है नहीं बच्चा, थ्योरी नहीं है। मैं आपको बता दूं, अगर इसकी कंप्लीट बैच आपको लेना है तो माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप इसका थ्योरी बैच भी ले सकते हैं, है ना बच्चा। जो थ्योरी बैच होगा उसमें मैंने पूरा का पूरा ic engine जितना भी हमारा डीजल मैकेनिक में आता है हर एक चीज को कवर कर रखा। नंबर आपके सामने लिखे हुए हैं, आप इस नंबर पे फोन कर सकते हैं। ओके चलो, ऑटो साइकिल पे बताओ पेट्रोल इंजन किस साइकिल पे काम करता है, है ना। तो बच्चों आपको पता है कि पेट्रोल इंजन जो है मैंने अभी अभी बताया। अच्छा, पेट्रोल इंजन का आरसी इन्होंने पूछा है, कंप्रेशन रेशियो। तो पेट्रोल इंजन का कंप्रेशन रेशियो मैंने अभी अभी बताया है सर 6 से 12 होता है, इस बात को याद रखिएगा। कितना होता है सर? 6 से 12। एक चीज और याद रखिएगा, जब भी कभी हम लोग आरसी का मान बढ़ाते हैं तो याद रखना दक्षता का मान क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। कंप्रेशन रेशियो का मान बढ़ाने से कह सकते हो दक्षता की वैल्यू बढ़ जाती है। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, जैसे कि मैं आपके सामने कह दूं कि मेरे पास है 2 stroke 4 stroke engine, 2 stroke petrol engine, मेरे पास है 2 स्ट्रोक diesel engine, ध्यान सुनिएगा, और एक क्वेश्चन है 4 स्ट्रोक पेट्रोल इंजन, और जल्दी बताइए एक और मैंने आंसर लिखा 4 स्ट्रोक diesel engine. मेरा प्रश्न इतना है कि मैंने आपके सामने चार तरह के इंजन लिखे, फिर से रिपीट करता हूं, 2 stroke petrol engine, 2 stroke diesel engine, 4 stroke petrol engine, 4 stroke diesel engine. आप में से कोई ऐसा है जिसको अपने ट्रेड की नॉलेज है, और बताइए जल्दी से इनमें से किसकी दक्षता सबसे ज्यादा होगी, बताओ जल्दी से, और बताइए किसकी दक्षता सबसे कम होगी। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल। तीन चारों में बताइए मैक्सिमम दक्षता किसके पास होगी और मिनिमम दक्षता किसके पास होगी। कोई है जो मुझे इसका करेक्ट आंसर दे देता है? अब ध्यान से सुनना बच्चों, याद रखना जब भी कभी दक्षता के बारे में टर्म आए तो डीजल और पेट्रोल इंजन में से ध्यान रखना, डीजल और पेट्रोल इंजन में से diesel engine की दक्षता ज्यादा होती है, डीजल और पेट्रोल इंजन में डीजल की। और याद रखना 2 स्ट्रोक और 4 स्ट्रोक में सर 4 स्ट्रोक की दक्षता ज्यादा होती है, 2 स्ट्रोक और 4 स्ट्रोक में 4 स्ट्रोक की दक्षता ज्यादा होती है। आप इसको याद कर लो, आप इसको याद कर लो, है ना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टर्म है। मैं एक बार फिर से रिपीट करूंगा कि इफिशियंसी के मामले में diesel engine ज्यादा है, ठीक है बच्चा। मैं फिर से बता दूं, जो भी बच्चे अपनी ट्रेड पढ़ना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी ट्रेड हो, क्योंकि मैंने फिटर का भी डेमो दे रखा है आपको, आज डीजल मैकेनिक की क्लास है, तो वो इन नंबर पे फोन करके अपनी क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं ना। तो मैंने ये कहा आपका कि diesel engine और पेट्रोल इंजन में डीजल की दक्षता ज्यादा होती है और 2 और 4 में 4 की ज्यादा होती है। चलिए इधर आइए, तो कहना 2 और 4 में 4 की ज्यादा, पेट्रोल और डीजल में डीजल की ज्यादा, ये लीजिए। तो 4 स्ट्रोक diesel engine सर ये वो इंजन होगा जिसकी दक्षता सबसे ज्यादा होगी इन सभी में।
फिर देखिए टू और फोर में टू की कम, पेट्रोल और डीजल में पेट्रोल की कम, तो टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन जो है वो एक ऐसा इंजन होगा जिसकी दक्षता सबसे कम होगी। <laughs> बोलो भाई, बात सबको क्लियर है? लॉजिक एकदम क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? देखो मैं हुलुलुलु में बिल्कुल नहीं पढ़ाने वाला, एकदम सटीक तरीके से बताऊंगा, एक्सप्लेनेशन के साथ बताऊंगा। चलो आगे बढ़िए, ये वाला सवाल लगा के दिखाइए, बताइए जल्दी से, फटाफट आंसर दीजिए, आंसर दीजिए क्या कह रहा है। अब ये प्रश्न देखो आरआरबी अजमेर 2004। देखो बच्चा आपको मैं बता दूं आईटीआई के ढेर सारे एग्जाम होते हैं और आईटीआई के एग्जाम इतने सारे हैं, इतने सारे हैं कि मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहीं से भी उठा सकते हैं हम लोग। तो अगला क्वेश्चन है कि बताइए diesel engine का कंप्रेशन रेशियो कितना होगा। अरे तो मैंने आपको बता रखा है बच्चा कि diesel engine का कंप्रेशन रेशियो जो है वो 16 से 22 होता है। ओके, तो diesel engine का कंप्रेशन रेशियो ध्यान रखना 16 से 22 होता है, क्योंकि ये इंजन हैवी इंजन होते हैं। अरे तो diesel engine का कंप्रेशन रेशियो सर 16 से 22, ऑप्शन नंबर डी के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये लीजिए, बहुत बड़े सवाल। अब देखो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ये कहां आया है, कोल इंडिया फिटर 2013 का सवाल है। मैंने बताया ना फिटर में भी आपके इंजन आते हैं, इस बात को याद रखिएगा। अब देखिए which is not the common component between a petrol and diesel engine. आप बताइए इनमें से कौन पेट्रोल और diesel engine का कॉमन कंपोनेंट नहीं है। ओके, तो आप मुझे बताओ, इसके लिए ना आपको पूरा पेट्रोल और पूरा diesel engine एकदम क्लियर कट माइंड में पता होना चाहिए। हाँ सर, पेट्रोल इंजन में कार्बोरेटर होता है, diesel engine में नहीं होता, diesel engine में इंजेक्टर होता है, diesel engine में फ्यूल पंप होता है, ये सारा कुछ एकदम माइंड में चलना चाहिए, तब आंसर दे पाओगे। तो पेट्रोल और diesel इंजन में कौन सामान्य घटक नहीं है, इन्होंने बोला है। तो बच्चों दोनों में कैम शाफ्ट होती है, क्यों? क्योंकि दोनों में वाल्व होते हैं, दोनों में फ्लाईव्हील होते हैं, साइलेंसर भी होते हैं। बच्चा ये जो नोजल है ना वो भी स्प्रे नोजल, हरा आपको पता ही किसमें होता है सर? ये सिर्फ और सिर्फ बच्चों ध्यान रखना diesel engine में पाया जाता है, ये पेट्रोल इंजन में नहीं पाया जाता। मेरी बात समझ रहे हैं? तो पेट्रोल और diesel engine में कौन सा सामान्य घटक नहीं है? स्प्रे नोजल नहीं है, क्योंकि ये diesel इंजन में पाया जाता है, पेट्रोल इंजन में नहीं पाया जाता। चलो आंसर दीजिए, आंसर दीजिए। Which is not a part of carburetted petrol engine. आप बताइए इनमें से कौन सा कार्बोरेटेड पेट्रोल इंजन का पार्ट नहीं है? आंसर दीजिए। इनमें से कौन है जो कार्बोरेटेड पेट्रोल इंजन का पार्ट नहीं है? Which is the not part of carburetted petrol engine. बताओ इनमें से कौन पेट्रोल इंजन का पार्ट नहीं है? यह भी तुम्हारा कोल इंडिया फिटर 2013 का सवाल है, बताइए जल्दी से उत्तर, है ना। तो बच्चों आपको पता है कि वाल्व मैकेनिज्म कार्बोरेटर इंजन में यानी पेट्रोल इंजन में होता है, अरे इंडक्शन कॉइल एयर फिल्टर होता है। अब देखो फ्यूल इंजेक्टर तो सबको पता है यार, फ्यूल इंजेक्टर तो सबको पता है कि भैया इंजेक्टर जो होता है वो diesel engine का पार्ट है। तो अगर आपने और सारी चीजें नहीं भी सुन रखी है तो कोई भी दिक्कत नहीं, आंसर लग जाएगा, है ना बच्चा। जो फिल्टर होता है ना, एयर फिल्टर, वो पेट्रोल इंजन और diesel engine दोनों में होता है, है ना, गंदगी साफ करने के लिए होता है, इस बात को याद रखिएगा। तो सही आंसर बी वाले उत्तर के साथ। चलो दसवां सवाल आप देखो, बताइए जल्दी से इस सवाल का सही आंसर। देखते हैं कितने बच्चे इसका सही आंसर देते हैं। अभी ये सवाल बड़ा प्यारा आया है, आंसर दीजिए। अभिषेक, अंकिता, वेरी गुड, अरे प्रीति, प्रिया, क्या बात है। अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर, पढ़ो जल्दी से और बताइए सवाल का सही आंसर क्या होना चाहिए। Indicate the number of valves in a single cylinder two stroke petrol engine. Sir इन्होंने बोला है कि टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में बताइए कितने वाल्व होते हैं। बहुत बढ़िया सोच सवाल। टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में बताइए कितने वाल्व पाए जाते हैं, है ना। मेरा ट्रेड डीजल मैकेनिक है बच्चा, मैं फिर से बता दूं, जो भी बच्चे अगर डीजल मैकेनिक का या ट्रैक्टर मैकेनिक का, है ना, या फिर मोटर मैकेनिक व्हीकल का कंप्लीट ट्रेड बैच लेना चाहते हैं, ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप इस पे फोन करके ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, चार वाल्व होते हैं, गलत है भाई, गलत गलत गलत। इसका सही आंसर जाएगा नो वाल्व। याद रखना, जहां कहीं टू स्ट्रोक इंजन आपके सामने आ जाए तो बच्चों इसमें वाल्व नहीं होते हैं, इसमें क्या होते हैं सर, इसमें होते हैं पोर्ट, गड्ढे जिनको बोलते हैं। ओके, तो जब टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन की बात की जा रही है तो टू स्ट्रोक इंजन में पोर्ट होते हैं, कोई भी वाल्व नहीं होता, इस बात को याद रखना, नो वाल्व, कोई वाल्व नहीं होता। मेरी बात समझ रहा है ना? बट अगर यही क्वेश्चन जो है किसका पूछा जाता सर, यही क्वेश्चन आता फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन का है तो बताइए कितने वाल्व होंगे, और फोर स्ट्रोक diesel engine का अगर क्वेश्चन आता तो बताइए कितने वाल्व होंगे, बताइए आंसर दीजिए, है ना, बताइए। तो फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में बच्चा दो वाल्व होते हैं, एक इनलेट वाल्व होता है और एक तुम्हारा एग्जॉस्ट वाल्व होता है। फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में दो वाल्व होते हैं, लेकिन जैसे ही मैंने कहा फोर स्ट्रोक diesel engine तो कह देना तीन वाल्व होंगे, इनलेट वाल्व होगा, एग्जॉस्ट वाल्व होगा और एक और वाल्व होता है fuel valve. Okay, fuel valve. तो फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में कितने valve, four stroke diesel engine में कितने valve, two stroke petrol engine में कितने वाल्व, ये सारा कुछ आपको एकदम याद करके रखना भैया, इस बात को याद रखना, किसी तरह का भी बहाना नहीं चलेगा। हाँ हाँ याद रखिएगा। चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए जल्दी से आंसर, आंसर दीजिए।
अंकिता अभिषेक एजुकेशन एमडी बताइए। प्रश्न बोला जा रहा है कि the top of a piston in a two stroke engine, two stroke engine में जो टॉप होता है वो बताइए किसका बनाया जाता है। जैसे कि मैंने आपसे कहा ये मेरा रहा सिलेंडर, है ना, और सिलेंडर के ऊपर ये रहा मेरा पिस्टन, ओके, ऐसे पिस्टन मैंने बना दिया ये। तो बच्चों टू स्ट्रोक इंजन में क्या होता है, इस तरीके से यहां पर एक डड्ढा बना होता है। टू स्ट्रोक इंजन में सर ऐसे यहां पर एक डड्ढा बना होता है और इस डड्ढे से फ्रेश चार्ज को बाहर निकलने से रोकने के लिए हम लोग पिस्टन के ऊपर ऐसा उभरा हुआ शेप बना देते हैं, है ना। सर ये जो पिस्टन के ऊपर उभरा हुआ शेप बनाते हैं ना सर, इसी शेप को हमने एक नाम देते हैं सर, इसे बोला जाता है पिस्टन क्राउन। क्या बोलते हैं? Piston crown. और याद रखना पिस्टन क्राउन का इस्तेमाल पता कब होता है? सिर्फ और सिर्फ ध्यान रखना टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में होता है, फोर स्ट्रोक में पिस्टन क्राउन का इस्तेमाल ही नहीं होता है ना। तो बताइए आंसर किसके साथ जाने वाला है? ऑप्शन नंबर सी के साथ जाने वाला है, पिस्टन क्राउन बनाते हैं। हाँ बिल्कुल वो सही है क्राउन से, लेकिन नाम जो बोलते हैं वो हम लोग पिस्टन क्राउन बोलते हैं। चलो बारहवां नंबर सवाल बताइए, अब तगड़ा नॉलेज चाहिए आंसर देने के लिए, बताइए। हाँ तो बच्चों ये वाला सवाल जो है डीआरडीओ मोटर मैकेनिक व्हीकल 2016 का आया हुआ सवाल है। In a four stroke cycle, in a four stroke cycle diesel engine during suction stroke. आप मुझे बताओ अगर बात यहां पर four stroke four stroke diesel engine की बात की जा रही है, है ना, तो आप मुझे बताइए सक्शन में क्या अंदर आता है, आंसर दीजिए, है ना। ओके है नहीं, हाँ प्रिया आपका आंसर एकदम सही है, ज्यादातर बच्चों का आंसर गलत है, है ना। बच्चा जब फोर स्ट्रोक diesel engine की बात करते हैं ना, तो diesel engine में सक्शन के दौरान सिर्फ एयर अंदर आती है, सिर्फ एयर अंदर आती है, बाद में एयर कंप्रेस होती है, फिर बाद में डीजल डाला जाता है, है ना। लेकिन अगर यही क्वेश्चन आता फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन का, तो याद रखना फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में सक्शन के दौरान एयर और फ्यूल दोनों अंदर आते हैं, ठीक है। देखो भाई प्रिया आपका ही बस आंसर मुझे सही दिखाई दिया, और एक सुरेंद्र नाथ है उनका भी आंसर मुझे सही दिखाई दिया, बाकी सबका आंसर गलत है। बच्चा आप सब लोग ना इसको पढ़ लो यार कायदे में, है ना। बाकी सबने सी आंसर दिया है, सी आंसर गलत है बच्चा, क्योंकि सवाल में पूछा जा रहा था फोर स्ट्रोक diesel engine, तो फोर स्ट्रोक diesel engine में सिर्फ एयर अंदर आता है और फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में ध्यान रखना एयर और फ्यूल दोनों अंदर आते हैं। बोलो भाई बात सब लोग क्लियर है ना। अब दूसरी बात सुनिए सर, फोर स्ट्रोक इंजन में सिर्फ डीजल अंदर आता है, तो सक्शन होता है, कंप्रेशन होता है, फिर बाद में डीजल जाता है, है ना। बच्चा फोर स्ट्रोक diesel engine को हम लोग अपना सीआई इंजन भी कहते हैं, कंप्रेशन इग्निशन इंजन भी कहते हैं, और फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन को ध्यान रखना हम लोग एसआई इंजन भी कहते हैं, स्पार्क इग्निशन इंजन भी कहते हैं।
एलपी 2018 में सी वाला ही दिया है। अरे उससे मतलब नहीं है, देखो मैं पहले बता दूं, एलपी 2018 में ये वाले क्वेश्चन का आंसर मान लो सी दिया है, तो मुझे उससे क्या मतलब। आप लोग ये कह रहे हो कि सी दिया है तो मैं आपको सी पढ़ाने लगू, गलत पढ़ाने लगू, ऐसा नहीं होता यार। रेलवे ने अभी जितनी भी परीक्षाएं ली, कोई भी ऐसी परीक्षा नहीं होगी जिसमें रेलवे ने एक दो क्वेश्चन को गलत नहीं किया हो। तो इसका मतलब क्या कि रेलवे ने जो गलती की वो भी गलती मैं आपको सिखा दूं? नहीं ना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अरे तो रेलवे ने क्या आंसर दिया मुझे उस बात से क्या मतलब, रेलवे ने सी दिया लेकिन सी गलत है। कभी भी diesel engine में ध्यान रखना, एयर और फ्यूल एक साथ अंदर आती नहीं है। आप मेरी बात समझिए अंकिता, है ना। तो रेलवे ने क्या आंसर दिया मुझे उस बात से बिल्कुल भी मतलब नहीं भाई, मैं तो आपको एकदम सटीक और सही एक्सप्लेनेशन दूंगा, ठीक है। चलो आगे देखिए, फनी वाईटी सर जी बताइए जरा वाल्व और पोर्ट में अंतर बता दो। बच्चा जो वाल्व होते हैं ना, पहले पोर्ट सुनिए, पोर्ट कुछ नहीं होते, सिर्फ एक गड्ढे होते हैं, है ना। ऐसे हमारा टू स्ट्रोक इंजन होता है और बच्चों पोर्ट ना सिर्फ एक गड्ढे होते हैं जिससे जो है हमारी फ्लू गैस बाहर जाती है, ये पोर्ट हो गया। लेकिन वाल्व पता क्या होता है सर? वाल्व का मतलब होता है जो एक पार्टिकुलर टाइम में, यानी एक सर्टेन टाइम में, एक निश्चित समय में खुले और एक निश्चित समय में बंद हो, है ना। तो निश्चित समय में खुले और निश्चित समय में बंद हो बच्चा, बस उसी को हम लोग वाल्व कहते हैं। आपने कभी सोचा कि सक्शन स्ट्रोक के बाद जब सक्शन होता है, कंप्रेशन होता है, पावर मिलती है और एग्जॉस्ट होने वाला होता है, तो एग्जॉस्ट के समय ही एग्जॉस्ट वाल्व क्यों खुलता है? आपने क्या कभी सोचा है कि एग्जॉस्ट के समय ही एग्जॉस्ट वाल्व क्यों खुलता है? जब सक्शन के बाद कंप्रेशन होने वाला होता है तो एग्जॉस्ट वाल्व क्यों नहीं खुलता? सोचा है कभी आपने? तो ऐसा नहीं इसलिए नहीं खुलता क्योंकि उसको परमिशन ही नहीं होती खुलने की, उसे परमिशन ही नहीं होती। बच्चा वाल्व उसे बोलते हैं जो एक निश्चित समय में ही खुले, सर एक निश्चित समय में ही बंद हो, that is called valve. Okay. अब पोर्ट जो है सिंपली गड्ढे होते हैं। पोर्ट का इस्तेमाल हम लोग टू स्ट्रोक इंजन में करते हैं और वाल्व का इस्तेमाल हम लोग फोर स्ट्रोक इंजन में करते हैं, ठीक है। चलो देखिए बताइए, the following is a compression ignition engine. देखो पेट्रोल इंजन तो ऐसा ही इंजन होता है सर, है ना। diesel engine जो है सर यही तुम्हारा कंप्रेशन इग्निशन इंजन होता है, सीआई इंजन होता है। अब आप मुझे एक बात बता दो, जितने भी बच्चे बहादुर बच्चे बैठे हैं, मुझे बताइए ये गैस इंजन कैसा इंजन है और भाप इंजन कैसा इंजन है, बताइए जल्दी से। गैस इंजन के बारे में आप सब लोग क्या कहोगे? धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। तो बच्चों गैस इंजन या ये भी एक स्पार्क इग्निशन इंजन होता है, याद रखिएगा।
आजकल देखो जो हमारी पेट्रोल वाली कार होती है वो गैस से चलती है, लेकिन देखो डीजल वाली कार गैस से नहीं चलती। आपने देखा है ना, पेट्रोल वाली कार गैस से चलती है लेकिन डीजल वाली कार गैस से नहीं चलती। तो गैस इंजन भी एक तरह का ऐसा इंजन होता है। जबकि भाप इंजन जो है वो एक्सटर्नल कंबशन इंजन होता है, यानी बाह्य दहन इंजन होता है, ईसी इंजन होता है जिसको बोलते हैं। हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है। चलो आगे बढ़ा जाए, क्वेश्चन नंबर अगला बढ़ते हैं 14 नंबर। बहुत बढ़िया सवाल, आंसर जल्दी से मुझे दे देंगे, बताइए इसका सही आंसर किसके साथ जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 14 पढ़िए जल्दी से, आंसर दीजिए। हाँ वेरी गुड वेरी गुड। हाँ स्टीम इंजन हमारा एक्सटर्नल कंबशन इंजन होता है। बच्चों क्वेश्चन नंबर 14 बोला जा रहा है the thermal efficiency of a petrol engine as compare to diesel engine, है ना। diesel engine की तुलना में पेट्रोल इंजन की थर्मल एफिशिएंसी क्या होती है? diesel engine की तुलना में सर पेट्रोल इंजन की, देखो लाइन को एकदम सटीक पढ़िए अंकिता, ऐसे गलती हो जाएगी। लाइन क्या बोल रहा है सर, diesel engine की तुलना में, है ना, पेट्रोल इंजन की थर्मल एफिशिएंसी क्या है, diesel engine की तुलना में पेट्रोल इंजन की क्या। मैंने अभी पढ़ाया इसी बात को कि सर डीजल और पेट्रोल में डीजल की दक्षता ज्यादा होती है, पेट्रोल की कम होती है, ध्यान रखिएगा। तो क्या बोला जा रहा है देखो, diesel engine की तुलना में पेट्रोल इंजन की दक्षता क्या है, तो पेट्रोल इंजन की तो कम बताओगे ना, पेट्रोल इंजन की कम बताओगे ना। बोलो भाई बात सबको क्लियर है ना, है ना। तो ये सब डाउट वाले क्वेश्चन, मतलब ये बहुत सीधे साधे क्वेश्चन है यार। अगर आपके ये क्वेश्चन गलत होने लगे तो फिर आप बताइए ट्रेड का पेपर कैसे निकालोगे, है ना। चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए कार्बोरेटर इज यूज्ड, कार्बोरेटर का यूज कहां किया जाता है? फटाफट जल्दी से कमेंट करके बताओ कार्बोरेटर का यूज कहां पर होता है, आंसर दीजिए। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, प्रिया, प्रतीक, अंकिता, अभिषेक वेरी गुड, राशीष, राशीष वेरी गुड। बताइए कार्बोरेटर का प्रयोग कहां पर होता है, है ना। तो बच्चों कार्बोरेटर का प्रयोग होने तो, तो वो गैस इंजन में भी होता है, होने तो वो स्पार्क इग्निशन इंजन में भी होता है, कंप्रेसर में नहीं होता, कोई नहीं तो आंसर सही हो ही नहीं सकता। बट अगर इनमें से मुझे पूछा जाए कि बताइए आप क्या आंसर लगाना चाहोगे, तो मैं तो आंसर लगाऊंगा स्पार्क इग्निशन इंजन, क्योंकि जैसे ही मैंने बोला स्पार्क इग्निशन इंजन, वैसे ही उसके अंदर पेट्रोल भी आ जाएगा, उसके अंदर डी, ए, गैस इंजन भी आ जाएगा, है ना। तो पेट्रोल और गैस जब दोनों ही आ जाने हैं तो क्यों ना हम लोग स्पार्क इग्निशन इंजन इस्तेमाल करते हैं। बोलो भाई बात सबको क्लियर है? फटाफट जल्दी से बताइए, बात सबको क्लियर है, किसी तरह का कोई डाउट तो नहीं है ना, है ना। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी के साथ जाने वाला है। चलो क्वेश्चन नंबर सोलहवें की ओर बढ़िए और बताइए जल्दी से क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट उत्तर किसके साथ जाएगा। यह बड़ा सही सवाल है, बहुत सही सवाल है। हालांकि मैं अभी एप्लीकेशन पे इसी चीज को पढ़ा भी रहा हूं। एप्लीकेशन में मैंने सोचा था कि आपके लेवल में इतना ही है, नहीं भाई बहुत डिटेल है आपके लेवल में भी। आपको वाल्व टाइमिंग डायग्राम भी पढ़ना होता है, आपको कैम शाफ्ट भी पढ़ना होता है, आपको वाल्व टाइमिंग मैकेनिज्म भी पढ़नी होती है कि कैसे कैम शाफ्ट जो है पावर को ट्रांसमिट करती है। एक एक चीज समझनी होती है। अब देखो इन्होंने सवाल क्या बोला, in a four stroke engine the cam shaft gear has, cam shaft gear has, है ना, मतलब कैम शाफ्ट में कितने दांते होंगे। अब सुनो बड़े ध्यान से बच्चों, एक गियर लगाया जाता है तुम्हारा ट्रेंट शाफ्ट। सर ये ट्रेन गियर है, ये कौन सा गियर है सर? ये ट्रेन गियर है, है ना, ये गियर लगाया जाता है ऐसे। ओके बच्चों, होता क्या है कि हम लोगों को इस मैकेनिज्म को पावर ट्रांसमिट करनी होती है वाल्व तक, ताकि वाल्व अपने हिसाब से खुले और फिर समय से बंद हो जाए, है ना। अब ध्यान देना सर, जो फोर स्ट्रोक इंजन होते हैं हम लोग उसी में वाल्व यूज करते हैं। फोर स्ट्रोक इंजन में, फोर स्ट्रोक इंजन का मतलब होता है पिस्टन के चार स्ट्रोक, हाँ, यानी ट्रेन के कितने राउंड सर? ट्रेन के दो राउंड। पिस्टन के चार स्ट्रोक मतलब ट्रेन के कितने राउंड लगने चाहिए? दो राउंड। ध्यान से सुनिए रहा एकदम कायदे के साथ। अच्छा सर, लेकिन ट्रेन के दो राउंड लगने चाहिए तो वाल्व तो एक ही बार खुलेगा भाई, इनलेट वाल्व एक बार खुलता है दो राउंड में, और इसका मतलब एग्जॉस्ट वाल्व भी एक ही बार खुलता है। तो जब वाल्व एक बार खुलना है तो दो राउंड को हमें एट राउंड बनाना पड़ेगा, और दो राउंड को एट राउंड कैसे बनाया जाएगा? जब हम लोग इसका साइज बड़ा कर देंगे, है ना। तो दो राउंड को हमें एट राउंड बनाना है तो हमें यहां पर एक गियर लगाना पड़ता है बच्चा, उसको बोलते हैं हम लोग कैम गियर। और कैम गियर क्या करता है? कैम गियर के दो राउंड को एट राउंड बनाता है, एट राउंड बनाता है। इतनी बात सबको क्लियर हो रही। अच्छा सर, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अगर स्पीड के अनुसार देखा जाए तो ट्रेन की स्पीड और डिवाइड बाई कैम की स्पीड, ध्यान से सुनिएगा, ऊपर ट्रेन नीचे कैम, सर ये अनुपात आ जाएगा दो अनुपात एक। बट अगर दांतों की संख्या के हिसाब से बोला जाएगा तो दांतों की संख्या स्पीड के अपोजिट होती है। हाँ, तो दांतों की संख्या के हिसाब से बोला जाएगा तो दांतों की संख्या में ट्रेन ऊपर कैम नीचे, तो इसको उल्टा करना पड़ेगा, यानी एक अनुपात दो करना पड़ेगा। पहले आप इस बात को याद कर लो, नहीं तो कंफ्यूजन में आपके कई सारे प्रश्न गलत हो जाएंगे। <laughs> अच्छा ठीक है, आप ही खा लीजिए पकौड़े। चलिए देखिए ना, अब देखो सवाल क्या है सर, कैम शाफ्ट गियर, है ना, फिर कैम शाफ्ट जो गियर है यानी कैम शाफ्ट जो है वो बड़ा बनाया जाता है तो कैम शाफ्ट में ध्यान रखना डबल गियर होते हैं, क्रैंक शाफ्ट के आधे गलत बराबर गलत, क्रैंक शाफ्ट गियर के दो बार दाते, अरे twice the number of teeth, ये सही है sir, twice the number of teeth ये एकदम सही है, है ना। तो twice the teeth of crankshaft gear, option number C सही है सर। इसमें दांतों की संख्या ज्यादा होगी, कितनी ज्यादा होगी वो मैंने बात बताया, ठीक भाई। तो बात आपको समझ में आ रही है ना, एक क्रैंक गियर होता है, कैम गियर होता है, और ये जाके वाल्व को मैकेनिज्म ऑपरेट करते हैं, इसीलिए ये आपको पढ़ाया जाता है। ये कई बार पूछा भी जाता है और कई बार ये उल्टा सीधा तरीके से पूछा जाता है, लेकिन एक बार ढंग से पढ़ लीजिए, मजा आ जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर दीजिए। किंग ऑफ कोठा मूवी देखी, ओके चलिए कोई बात नहीं, ठीक है, मैं जल्दी जल्दी करता हूं, आगे बढ़िए। सवाल अगला लिखा हुआ है, चार स्ट्रोक ic engine के मामले में प्रति मिनट काम करने वाले स्ट्रोक की संख्या बताइए। बहुत बढ़िया सवाल। फोर स्ट्रोक इंजन में पावर स्ट्रोक कितना होता है, टू स्ट्रोक इंजन में कितना होता है। देखिए जब भी कभी हम लोग फोर स्ट्रोक इंजन की बात करते हैं कि बताइए फोर स्ट्रोक इंजन में हमारा वर्किंग स्ट्रोक कितना होता है, और आपसे पूछा जाए कि टू स्ट्रोक इंजन में बताइए वर्किंग स्ट्रोक कितना होता है, ऐसे क्वेश्चन आएगा। कई बार इसको वर्किंग स्ट्रोक बोला जाएगा, कई बार इसको पावर स्ट्रोक बोला जाएगा, है ना। तो फोर स्ट्रोक इंजन में क्या होता है, टू स्ट्रोक इंजन में क्या होता है, पहले आप समझो इस बात को, तभी आंसर दे पाओगे। सर फोर स्ट्रोक इंजन में क्या होता है इस बात को समझो। जब पिस्टन चार स्ट्रोक लगाएगा तब एक बार पावर देगा, चार स्ट्रोक लगाएगा फोर स्ट्रोक में एक बार पावर। सर चार स्ट्रोक का मतलब ये हुआ, सर चार स्ट्रोक का मतलब ये हुआ कि दो राउंड में बताइए कितनी बार पावर मिलेगी। सर दो राउंड में मिलेगी एक बार पावर, दो राउंड में सर एक बार पावर मिलेगी फोर स्ट्रोक इंजन में, बराबर। अगर दो राउंड में एक बार पावर मिलेगी तो मान लीजिए इंजन की आरपीएम एन है, दो राउंड में एक बार मिल रही है तो चार राउंड में दो बार, आधा करना पड़ेगा। इसीलिए ध्यान रखना फोर स्ट्रोक इंजन में number of power stroke N by two आता है, फोर स्ट्रोक में एन बाई टू आता है। लेकिन अगर टू स्ट्रोक की बात करते हैं तो टू स्ट्रोक में देखो दो स्ट्रोक में एक बार पावर, दो स्ट्रोक का मतलब होता है क्रैंक के एट राउंड, है ना। तो ये ये बात किसके लिए सही है सर, ये बात सही है इसके लिए। और टू स्ट्रोक के लिए क्या कहेंगे सर, टू स्ट्रोक के लिए एट राउंड में एक बार पावर मिलती है। हाँ यही रीजन है कि इसमें कह सकते हो number of power stroke N होगा सर, इसमें number of power stroke N होगा ऐसे, ठीक। बोलिए याद हो जाएगा ना, है ना। अब क्या बोला जा रहा था, इन्होंने फोर स्ट्रोक ic engine के बारे में बोला था। सर फोर स्ट्रोक ic engine के बारे में ऑप्शन जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ, कैपिटल एन बाई टू के साथ।
एक बार सारे बच्चे कमेंट करके बताओ, अब तो नहीं भूलेंगे ना। कई बार क्वेश्चन ये भी आएगा कि फोर स्ट्रोक और टू स्ट्रोक में कौन सा इंजन ज्यादा पावर देता है, तो पावर देने के मामले में ध्यान रखना, जब समान गति से चलते हैं तो टू स्ट्रोक की पावर ज्यादा होती है। देखो एन बार पावर दे रहा है और फोर स्ट्रोक तो एन बाई टू बार दे रहा है, ठीक है, तो इस बात को याद रखिएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बताइए अठारहवां नंबर क्वेश्चन पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट उत्तर क्या होना चाहिए। अच्छा आप ये बताओ, जितने भी बच्चे हैं वो सारे के सारे मुझे लगता है डीजल मैकेनिक ट्रेड के ही हैं या ट्रैक्टर मैकेनिक के। आप लोग को कुछ नया सीखने को मिल रहा है, कोई ऐसा दमदार कॉन्सेप्ट लगा हो तो भी मुझे कमेंट करके बताइए। अरे diesel engine के मामले में ईंधन और हवा का मिश्रण कहां होता है? बहुत बढ़िया सवाल। इन्होंने कहा है कि जब मैं diesel engine की बात करूंगा तो diesel engine बताइए हवा और डीजल का मिश्रण कहां पर होता है? हवा और डीजल का मिश्रण कहां पर होता है? बच्चों जब diesel engine की बात आती है ना तो सबसे पहले अंदर आता है तुम्हारा हवा, एयर, सक्शन होगा, कंप्रेशन होगा, और कंप्रेशन के बाद फिर यहां इंजेक्टर लगा होगा और बच्चों उस इंजेक्टर से डीजल अंदर आता है। तो डीजल और हवा का जो है मिलान कहां पर होता है? तो कह देना डीजल और हवा का मिलान होता है इंजन सिलेंडर के अंदर, ऑप्शन नंबर सी के साथ, इंजन सिलेंडर के अंदर। थोड़ा बहुत राशि जो है ना थोड़ा बहुत पढ़ना होगा, क्योंकि सिर्फ इंजन का कुछ पार्ट है, जैसे कि मोटर मैकेनिक व्हीकल और ic engine में क्या होता है बड़ा डिटेल है, लेकिन सिर्फ फिटर वालों को बहुत थोड़े में पढ़ना होगा, है ना, ज्यादा में नहीं। चलो ये वाला सवाल देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़िए, बताइए निकास वाल्व की तुलना में इंजन के इनलेट वाल्व का आकार कैसा होता है? है ना, निकास वाल्व की तुलना में बताइए इंजन का इनलेट वाल्व कैसा होता है। बच्चों एक बात ध्यान रखना, इंजन में दो तरह के वाल्व होते हैं, एक होता है इनलेट वाल्व, एक होता है एग्जॉस्ट वाल्व। इंजन में सर दो वाल्व होते हैं, एक होता है तुम्हारा इनलेट वाल्व, एक होता है exhaust valve. Inlet valve, exhaust valve, है ना। प्रश्न ये आएगा कि बताइए इनमें से कौन सा वाल्व बड़ा होता है, तो याद रखना जब भी कभी साइज के मामले में बात करेंगे बच्चों तो साइज हमेशा ध्यान रखना इनलेट वाल्व का बच्चा ज्यादा बनाया जाता है, साइज हमेशा ध्यान रखना इनलेट वाल्व का ज्यादा बनाया जाता है, उसका सबसे बड़ा रीजन यही है। क्या है सर? सर इनलेट वाल्व का साइज इसलिए ज्यादा बनाया जाता है ताकि चार्ज अंदर ज्यादा से ज्यादा आए, है ना। तो सवाल क्या था? सवाल यह था कि निकास वाल्व की तुलना में इंजन के इनलेट वाल्व का आकार क्या है, इनलेट वाल्व का आकार क्या है, तो इनलेट वाल्व का आकार बड़ा। निकास वाल्व की तुलना में इनलेट वाल्व का आकार क्या है, इनलेट वाल्व का आकार कैसा है, ठीक है, चलो आगे देखा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। ये लीजिए, भारत में बताइए अधिकांश मोपेड की क्षमता कितनी होती है? बताइए, क्षमता के बारे में आपको पता है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, जब आप इंजन लेने जाते हो तो आपसे कहा जाता है कि मेरा इंजन जो है वो डेढ़ सौ सीसी का है, है ना। तो ये जो सीसी हम लोग लिखते हैं ना सर, ये सीसी कुछ और नहीं सर, ये स्वेप्ट वॉल्यूम होता है। सीसी क्या होता है सर? सीसी होता है स्वेप्ट वॉल्यूम, जिसको आप बोलते हैं हमारा फिसलन वॉल्यूम, स्वेप्ट वॉल्यूम। ओके, तो आप लोग ज्यादातर बाइक लेने जाइए, जैसे कि आप मान लीजिए डिस्कवर लेने जाते हो, पैशन प्रो लेने जाते हो, वो ज्यादातर डेढ़ सौ सीसी के आसपास होती है, ज्यादातर आपकी डेढ़ सौ सीसी के आसपास होती है। लेकिन उन्होंने उसके बारे में पूछा है मोपेड के बारे में। पहले आप मुझे बताइए मोपेड होती क्या है, है ना। तो मोपेड का मतलब होता है जो आप लोग विट्टी लूना कहते हो ना, हाँ विट्टी और लूना, सर ये क्या होती है? सर ये टू स्ट्रोक इंजन होती है। तो विट्टी लूना ये सब मोपेड है बच्चों। और ध्यान रखना ये हमारे पास होती है सिर्फ और सिर्फ पचास सीसी की, पचास सीसी की, ढाई सौ सीसी नहीं होती यार, पचास सीसी की होती है। कितनी सीसी की होती है? पचास सीसी की होती है। ओके, हाँ जितनी भी बाइक वाइक है वो डेढ़ सौ सीसी के आसपास होती है, लेकिन ध्यान रखना जो मोपेड वगैरह होती है सर वो हमारी होती है पचास सीसी के आसपास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आंसर दीजिए। ओके, इक्कीसवां नंबर सवाल बताइए जल्दी से आंसर दीजिए। हाँ लूना, हाँ चलो आरईसी ट्रेड कब से स्टार्ट होगा बच्चा? वो भी स्टार्ट होगा अभिषेक, है ना। एप्लीकेशन पे तो बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है आरईसी। मैं साइटोमेट्रिक अभी पढ़ाने वाला हूं और रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशन भी सिस्टम पढ़ाने वाला हूं, वीसीसी वीएस, है ना। तो वो एक दो दिन में आरईसी ट्रेड भी स्टार्ट हो जाएगा। सवाल देखिए क्या लिखा हुआ है, motorcycle scooter and mopeds are not fitted. Motorcycle scooter and moped are not fitted, मतलब इसमें क्या नहीं फिट किया जाता, सवाल ये है ना। तो बच्चों एक बात बताओ, मोटरसाइकिल मोपेड में क्या नहीं फिट किया जाता? तो ईंधन फिल्टर, फ्यूल फिल्टर ये तो फिट होगा, एयर फिल्टर भी फिट होगा, लुब्रिकेशन भी फिट होगा, लेकिन फ्यूल पंप नहीं होता। बच्चों फ्यूल पंप जो है वो प्रेशर के साथ भेजता है हमारे फ्यूल को अंदर। तो फ्यूल पंप कहां पर होता है? कह देना फ्यूल पंप जो है वो हमारा होता है मेन diesel engine में, याद रखिए ना। तो diesel engine में बताइए क्या होता है सर? diesel engine में फ्यूल पंप होता है, इसीलिए इसीलिए मोटरसाइकिल, स्कूटर और मोपेड ये सब पेट्रोल इंजन है तो उसमें फ्यूल पंप नहीं होगा, है ना। जैसे कि एजुकेशन प्लस तुमने डी आंसर दिया, अरे बहुत सारे बच्चों ने डी आंसर दिया है, लेकिन डी आंसर कैसे दिया मुझे बताओ। इंजन लुब्रिकेशन, आप मुझे बताओ जब आप लोग मोपेड चलाते हो तो दस रुपए का पाउच लेके डालते हो ना डिग्गी में, पेट्रोल की टंकी में, या फिर आप गाड़ी चलाते हो, मोटरसाइकिल चलाते हो तो मोटरसाइकिल में भी देखिए हर दो तीन महीने में जब आपकी पंद्रह सौ सोलह सौ किलोमीटर गाड़ी चल चुकी होती है तो आप साढ़े तीन सौ रुपए का आपका इंजन ऑयल लेते हो, इंजन ऑयल डालते हैं तो इंजन ऑयल बच्चों डाला जाता है इनमें, समझे ना बात को, लेकिन फ्यूल पंप नहीं होता सब, क्या नहीं होता, फ्यूल पंप नहीं होता, इस बात को याद रखिएगा, ठीक। तो कंफ्यूज मत होइए, चीजें ध्यान से समझिए। चलो बाईसवां नंबर सवाल पढ़िए, बताइए उत्तर, आंसर दीजिए। हाँ बिल्कुल, लुब्रिकेशन नहीं हुआ तो गाड़ी दो दिन छोड़िए, वो मुश्किल से दो घंटे भी नहीं चल पाएगी, है ना। इंजन में इतनी ज्यादा हीट पैदा हो रही, इतनी ज्यादा हीट पैदा होगी कि जिसकी वजह से पिस्टन रिंग जल के भस्म हो जाएंगी, और पिस्टन रिंग खराब हो रही तो पता है आपका जो इंजन है वो सीज हो जाएगा, आपको दोबारा से जो है पिस्टन की रीग्राइंडिंग करानी पड़ जाएगी। सवाल देखिए, अधिकांश उच्च गति स्पीडन वाले यानी high speed compression engine, high speed पर कंप्रेशन इंजन बताइए किस पर काम करते हैं? Sir high speed compression engine है, या फिर आपसे बोला जाता हाई स्पीड जो है इंजन वो हमारे किस पर काम करते हैं, डुअल कंबशन इंजन या फिर डुअल साइकिल पे काम करते हैं, इसीलिए इसका ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा, डी वाले उत्तर के साथ जाना चाहिए, है ना। क्योंकि यहां पर हाई स्पीड बोला गया है, अगर हाई स्पीड नहीं होता तो मैं डीजल साइकिल लगा देता, लेकिन सवाल में चूंकि हाई स्पीड बोला गया है और मैंने आपको बताया है कि हाई स्पीड जो है वो डुअल साइकिल पे काम करते हैं, ऑप्शन नंबर सी। अब देखो सब लोग डीजल लगा रहे हो, डीजल क्यों होगा भाई? अगर सिर्फ लिखा होता संपीड़न इंजन तो मैं डीजल लगाता, जैसे ही बोल दिया हाई स्पीड तो आंसर हमारा चला जा रहा है सी के साथ, डुअल कंबशन के साथ है। चलो नेक्स्ट बताइए, डजन पिन है ना, डजन पिन लिखा हुआ है, आप इसको डजन पिन बोल लीजिएगा। बताइए डजन पिन कहां पर लगाई जाती है, आंसर दीजिए। सबका आपका पेड बैच है, एलपी का बच्चा एलपी का पेड बैच चलता है। मैं आपको फिर से बता दूं, आप लोग को माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद इसी में आपको सारे के सारे बैचेस नजर आ जाएंगे, है ना। बताइए तो बच्चों प्रश्न लिखा हुआ है कि डजन पिन बताइए कहां पर यूज होती है, तो इन्होंने डजन पिन पूछा है। तो याद करो मैंने आपको पिछले वाले लेक्चर में इस तरह का डायग्राम बनाया होगा, है ना। ऐसे रहता है हमारा, ये रहती है हमारी कनेक्टिंग रॉड और ये रहती है ट्रेंट, फिर ट्रेंट शाफ्ट। ओके बच्चों यहां पर एक स्मॉल इंड होता है और इसी स्मॉल इंड में ध्यान रखना लगाई जाती है हमारी डजन पिन। ये हमारी होती है डजन पिन, और डजन पिन का एक और नाम भी होता है, इसी को हम लोग पिस्टन पिन भी कहते हैं। सर इसको किस नाम से जाना जाता है? इसको बोला जाता है पिस्टन पिन के नाम से। हाँ चलो बताइए तो क्या आंसर जाना चाहिए? तो पहला आंसर है पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड का बड़ा इंड नहीं, एक्चुअली में ये इंड जो है ना ये होता है स्मॉल इंड, ये होता है स्मॉल इंड, ओके। और ध्यान रखना ये होता है तुम्हारा बिग इंड। अभी मैं ए, इसकी सारी डिजाइन जब समझाऊंगा ना तो आपको स्मॉल इंड बिग इंड समझ में आ जाएगा, ठीक। तो पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड का छोटा इंड स्मॉल इंड, ये सही आंसर है। बी उत्तर एकदम सही आंसर है।
देखो इसमें भी आप लोगों को कंफ्यूज कर दिया भाई साहब। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? बी वाला उत्तर एकदम सही आंसर होगा, ए वाला आंसर आप नहीं लगा सकते, नहीं तो सवाल हो जाएगा गलत। हाँ, पिस्टन पिन भी बोलते हैं, है ना। आपसे पता है कि यहां पर कौन सी पिन लगाई जाती है? सर यहां पर जो पिन लगाई जाती है उसे बोला जाता है क्रैंक पिन। यहां पर जो पिन लगाई जाती है उसको बोलते हैं हम लोग क्रैंक पिन। ठीक, चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन ये लीजिए 24 नंबर सवाल। ये एक छोटा सा न्यूमेरिकल है कि एक कार इंजन में 770 सीसी का कुल वॉल्यूम है, तीन सिलेंडर है, संपीड़न अनुपात इतना है, तो प्रत्येक सिलेंडर का निकासी मात्रा यानी आपको ईच सिलेंडर का क्लियरेंस वॉल्यूम बताना है, है ना। आप बताइए कि प्रत्येक सिलेंडर का क्लियरेंस वॉल्यूम कितना होना चाहिए, ये सवाल है। ओके, है ना बच्चा, आपको बड़े ध्यान से सुनना। सर 770 सीसी जो है वो तीन सिलेंडर का है, तो एक सिलेंडर का बताइए स्वेप्ट वॉल्यूम कितना हो जाएगा? तो एक सिलेंडर का स्वेप्ट वॉल्यूम हो जाएगा सात सौ सत्तर सत्तर डिवाइड बाई तीन। क्यों? क्योंकि 770 जो है वो कुल विस्थापन के साथ दिया गया था, तो एक सिलेंडर का 770 बटे तीन, है ना। तो बच्चों ये तो हमारा हो गया वीएस, ये क्या हो गया सर? ये हो गया वीएस। जरा इसको मैं सॉल्व कराऊं तो यहां से आ जाएगा तीन दूनी छह, एक सत्रह, तीन पचे पंद्रह, अरे दो बीस, तीन छह अठारह, दो बीस, दो सौ छप्पन दशमलव छह छह, ये हमारा वीएस हो गया। यहां तक क्लियर है? सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, लेकिन आपकी टीम ने मैंने निन्यानवे रुपए दस दिन में ही ऑफ कर दिया। राजू आप मुझे बताओ, मैंने जो निन्यानवे रुपए में दिया था, मैंने आपको यहाँ वीडियो भी कहा था, मैंने कहा था सात दिन के लिए केवल। और रही बात आपने कहा दस दिन में ही ऑफ कर दिया, तो आप मुझे बताओ, मैंने क्लियर एकदम कहा था कि ये डेमो है। अगर आपको डेमो इतना ज्यादा पसंद आ रहा है तो बेसिक साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग का कोर्स भाई निन्यानवे रुपए में नहीं था, मैंने सात दिन के लिए डेमो दिया था, मैंने वीडियो में भी दिया था। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं वो बहुत अच्छा कोर्स है, तो आप टीम को बोलिए कि मेरे से और पैसा लीजिए और मुझे कोर्स पूरा दीजिए, और नहीं पसंद आता तो निन्यानवे रुपए वापस ले लीजिए। बहुत सीधी सी बात है यार। चलो इधर आइए। तो बच्चों आप बहुत ध्यान से देखना, इन्होंने कंप्रेशन रेशियो दे दिया। देखो बच्चों ध्यान रखना, VS plus VC divide by VC equal to होता है आरसी। अगर मैं वीसी का डिवाइड करा दूं दो दो, तो VS divide by VC plus one equal to RC. आप चाहो तो इस वाले फॉर्मूले को भी डायरेक्ट इस्तेमाल में ला सकते हैं। चलो बताओ, अगर ये फॉर्मूले से मैं पूछूं कि वीएस डिवाइड बाई वीसी कितना हो जाएगा, तो आरसी माइनस वन, है ना। तो बच्चों आपका आरसी दिया हुआ है आठ दशमलव सात, वीएस हो गया दो सौ छप्पन दशमलव छह, वीसी निकालना है, है ना, और आठ दशमलव आठ दशमलव कितना सर, आठ दशमलव सात में से एक घटा देंगे seven point seven sir, seven point seven. Okay, ये तो और भी आसान हो जाएगा यार, मैं फालतू में लंबी चौड़ी कैलकुलेशन कर रहा था। सर वीएस को लिख देंगे 770 डिवाइड बाई 3, वीसी निकालना है और ये हो जाएगा 7.7, भाई 8.7 में से घटा देंगे तो वीसी कितना हो जाएगा, तो वीसी आ जाएगा 770 ऊपर, नीचे 3 इंटू सेवन पॉइंट सेवन। बस इतना सोल्यूशन कर लीजिए और फटाक से आपको आंसर मिल जाएगा बच्चा। तो आप देखिए अगर मैं ये दशमलव हटाऊं तो एक जीरो और बढ़ा दूंगा यहां पर, तो ये चला जाएगा 1000 और 1000 डिवाइड बाई 3 कितना हो जाएगा 33। 33 तो नहीं आया यार, कुछ मिस्टेक हो रही क्या? 770 था ना, यहां मिस्टेक हो रही क्या मुझसे, देखिए जरा, ये 770 डिवाइड बाई 3 है ना, और 7.7, 7.7, ओके, अरे सॉरी 100 बार जाएगा यार, sorry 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 sorry, ये जाएगा 100 बार, और 100 बटे तीन कितना होता है सर, 100 बटे तीन हो जाएगा तैतीस दशमलव तीन तीन। ये सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है बी आंसर सही है। सर आपकी टीम ने बोला था 31 दिन, हाँ अगर आपके पास वो रिकॉर्डिंग है तो वो रिकॉर्डिंग मुझे भेज दीजिए, इस नंबर पे भेजिए तो आपको जरूर जो है 31 दिन के लिए पूरा मिलेगा। लेकिन 31 दिन में आप नहीं पढ़ रहे बेसिक साइंस इंजीनियर ड्राइंग का कोर्स 90 घंटे का कोर्स है यार, कैसे पढ़ लोगे, है ना, आप खुद सोचो पढ़ ही नहीं पाओगे। तो अगर आपको पसंद आ रहा है तो अभी से आप पूरा कर लो उसको, और बाकी आप इकतीस दिन घंटे इकतीस दिन में इंपॉसिबल है। चलिए बताइए जल्दी से। भास्कर, जिंदगी, प्रिया, अभिषेक, बच्चों जितने भी बच्चे नए हैं वो सारे के सारे बच्चे कमेंट करके जरूर बताते रहे आपको क्वेश्चन का स्टैंडर्ड कैसा लगा। जैसे कि वाला सवाल देखिए, external combustion engine is not the type of engine. आप मुझे बताइए इनमें से कौन एक्सटर्नल कंबशन इंजन नहीं है, बताइए इनमें से कौन एक्सटर्नल कंबशन इंजन नहीं है। ओके बच्चों, बाह्य दहन इंजन उसको बोलते हैं जिसमें दहन सिलेंडर के बाहर होता है, सिलेंडर के बाहर होता है बच्चा। सिलेंडर के बाहर तो स्टीम इंजन में भी होता है, टरबाइन इंजन में भी होता है, तो ये बाह्य दहन इंजन हो गए, ये बाह्य दहन हो जाए। लेकिन diesel engine जो है ये एक्सटर्नल कंबशन इंजन नहीं है सर। ये बताइए कौन सा इंजन है सर? इसे बोला जाएगा हमारा ic engine, ये हमारा आईसी, ऑप्शन नंबर सी।
ठीक है, फिटर ट्रेड के लिए है सर जी, जो भी ट्रेड है वो सब आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगी, है ना। मैं फिर से बता दूं, एप्लीकेशन जो आपको डाउनलोड करना है, ये थोड़ा ऊपर चला गया, वो डाउनलोड करना है माई पाठशाला। तो प्ले स्टोर पे आप माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, वहां से आपको सारे के सारे बैचेस मिल जाएंगे। ये थोड़ा ऊपर शिफ्ट हो गया है, आप ऐसे ही पढ़ लीजिए। क्वेश्चन बोला जा रहा है कि इंटरनल कंबशन इंजन क्या है। अब देखो इन्होंने बोला है इंटरनल कंबशन इंजन, ओके, तो ये भी उसी तरह का सवाल है, कोई कठिन नहीं है। ये तो स्टीम इंजन इंटरनल नहीं होगा, टरबाइन इंजन इंटरनल नहीं होगा, diesel engine जो है वो एक तरह का इंटरनल इंजन होता है। ऑप्शन नंबर इसका भी किसके साथ जाएगा, सी वाले उत्तर के साथ जाएगा। ओके, चलो आगे बढ़िए, ये लीजिए, बताइए, हाँ आंसर दीजिए। कोई बात नहीं <laughs> रज्जू, एक काम करो रज्जू, मैं आपको अपना नंबर देता हूं, आप पहले क्लास अभी थोड़ी देर में ओवर होती है, आप तुरंत मेरे नंबर पे फोन कीजिए, है ना। मैं आपके सामने अपना नंबर लिख देता हूं, पचासी पैंतालीस चौरानवे उनचास सैंतालीस। ओके रज्जू, आप अगर इतनी बात मुझसे कर रहे हैं, इसका मतलब आपको वो कोर्स समझ में आ रहा है, और मुझे ये नहीं समझ में आया अभी तक कि अगर समझ में आ रहा है तो फिर उसका एक्चुअल दाम 99 नहीं है। मैंने पहले भी बताया था कि उसका एक्चुअल दाम 499 है, है ना। तो वो ना आपके लिए डेमो ही तौर पे, फिर भी कोई दिक्कत नहीं, मैं अपना नंबर दिया, आप इसको कॉल कर लीजिए। सवाल देखिए क्या लिखा हुआ है, निम्न में से किस ईंधन का प्रयोग स्पार्क इग्निशन इंजन में किया जाता है। आप बताओ इनमें से वो कौन सा है जिसका उपयोग स्पार्क इग्निशन इंजन में किया जाता है। तो बच्चों जैसे इन्होंने बोला एसआई इंजन, तो एसआई इंजन में आप देखो, हालांकि करते तो पेट्रोल भी है, करते तो गैस भी है, लेकिन जैसे इन्होंने लास्ट में लाइन बोली कि a mixture of petrol and air, है ना, तो स्पार्क इग्निशन इंजन में जो इस्तेमाल किया जाता है सर, वो पेट्रोल और हवा का मिक्सचर इस्तेमाल किया जाता है, जिसको हम बोलते हैं एयर फ्यूल मिक्सचर। बताइए क्या नाम से जाना जाएगा, एयर फ्यूल मिक्सचर, है ना। बच्चों आपको ये रेशियो भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि एयर और फ्यूल का रेशियो क्या होता है, तो याद रखना एयर और फ्यूल का रेशियो होता है पंद्रह रेशियो एक के साथ, है ना। यानी एयर हमारा पंद्रह होगा और याद रखिएगा फ्यूल हमारा वन होगा। एयर और फ्यूल का रेशियो बताइए कितना होता है, पंद्रह रेशियो वन होता है। हालांकि निकाल भी सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि निकाला नहीं जा सकता, निकाल भी सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। चलो आगे बढ़िए, इसको बताइए, आंसर बताइए, आंसर दीजिए। हाँ राजपूत आपका नाम जो भी है, तो राजपूत आप, ए, मैंने नंबर जो आपको दिया है ना, आप उस पर फोन कर लेना, मेरे से बात हो जाएगी। तो मैं जो है ना, हाँ सर आप रोज इसी टाइम पर लाइव आते हैं, बच्चा रोज आते हैं, बताइए किस इंजन की थ्योरेटिकल दक्षता सबसे ज्यादा है? आप मुझे वो इंजन बताइए जिनमें से दक्षता सबसे ज्यादा है। तो बच्चों सबसे पहला इंजन लिखा हुआ है डैश इंजन, दूसरा है टू स्ट्रोक एसआई इंजन, तीसरा है four stroke SI engine, four stroke CI engine. आप मुझे बताओ इनमें से वो इंजन कौन सा होगा सर जिसकी दक्षता सबसे ज्यादा होगी, है ना। देखो फिर से अंकिता तुमने मूर्खों वाला काम किया, ऐसा काम मत करो, गलती मत क्रिएट करिए। मैंने अभी अभी बताया कि टू और फोर में, टू और फोर में फोर की दक्षता ज्यादा होती है और पेट्रोल और डीजल में डीजल की ज्यादा होती है, और diesel engine कहते किसको है, सीआई इंजन को कहते हैं। तो ये फोर स्ट्रोक जो diesel engine होगा सर, यही वो इंजन होगा जिसकी दक्षता सबसे ज्यादा होगी, मैक्सिमम होगी, ठीक है, ओके। तो आप लोग ना एकदम सटीक और सही आंसर दीजिए भाई। जब मैं एक बार बता चुका हूं आपको कि भाई इसका लॉजिक ये है, तो आपकी तरफ से ना वो चीजें सीख लेना पड़ता है। अगर आप नहीं सीखोगे तो बताइए क्लास का क्या ही मतलब है। आप खुद सोचो क्लास का क्या ही मतलब है। चलो आंसर दीजिए। चार सिलेंडर इंजन का फायर इन ऑर्डर क्या है? एक्चुअली में ये एनटीपीसी फिटर में तो आया ही सवाल है बच्चा। ये क्वेश्चन जो है दो हज़ार उन्नीस के, दो हज़ार उन्नीस के एएलपी सीबीटी टू का भी सवाल है, इन्होंने लिखा नहीं है लेकिन आया है, मुझे याद है, आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी देखा होगा। बताओ चार सिलेंडर इंजन का सबसे अच्छा फायर इन ऑर्डर क्या होता है, है ना। तो बच्चों इन्होंने बोला है चार सिलेंडर इंजन का सबसे अच्छा फायर इन ऑर्डर, और फायर इन ऑर्डर रखना होता है, हमारे इंजन में फायर इन ऑर्डर नहीं होगा तो हमारे इंजन की जो पावर है ना वो नॉन यूनिफॉर्म हो जाएगी। तो फायर इन ऑर्डर हम लोग रखते क्यों हैं अगर कोई पूछे तो फायर इन ऑर्डर रखते इसलिए है ताकि इंजन से मिलने वाली पावर हमारी यूनिफॉर्म हो सके। कैसे हो सके? यूनिफॉर्म, है ना। तो बताइए जल्दी से फोर सिलेंडर इंजन का फायर इन ऑर्डर क्या होता है, है ना। तो बच्चों अगर मैं टू सिलेंडर इंजन तीन का पूछता कि तीन सिलेंडर इंजन का क्या होगा, तो कहते वन थ्री टू, ये तीन का होता है। लेकिन अगर फोर सिलेंडर इंजन का फायर इन ऑर्डर पूछा जाता तो याद रखना तेरह सौ बयालीस। ऐसे ही याद करना है आपको, आपको ऐसे याद करना है तेरह सौ बयालीस, यानी ऑप्शन नंबर बताइए किसके साथ जाने वाला है, सी वाले उत्तर के साथ जाने वाला है, तेरह सौ बयालीस के साथ। दो तीन चार एक नहीं भाई, फिर वही बेवकूफी वाली बात कर रहे हो। दो तीन चार एक से कैसे? देखो लगातार फायर इन ऑर्डर कभी होता ही नहीं है।
शुरुआत एक से हमेशा होगी, है ना, और ध्यान रखना इसका जो एक्यूरेट फायर एंड ऑर्डर है, और दो चीजें भी लगातार नहीं होती है, इस बात को याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर बताइए क्या होगा हमारा सी वाले उत्तर के साथ। बिल्कुल आपको पांच सिलेंडर का भी फायर एंड ऑर्डर याद करना होता है, आपको छह का भी याद करना होता है, क्योंकि छह सिलेंडर तक के फायर एंड ऑर्डर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इस बात को याद रखिएगा। छह सिलेंडर तक का आप सिक्स सिलेंडर तक के सारे फायर एंड ऑर्डर याद कर लो, और छह सिलेंडर तक ही ज्यादा से ज्यादा पूछा जा सकता है, उसके बाहर उसके आगे सात आठ सिलेंडर का नहीं पूछा जाएगा। ओके, तो बच्चों हम लोग आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। जैसे कि ये वाला क्वेश्चन देखिए, ये छह सिलेंडर का था, है ना। आप एक काम करना, इसको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि इसका सही आंसर क्या होना चाहिए। बच्चों मैं फिर से बता दूं, आप लोगों के लिए माई पाठशाला एप्लीकेशन पे जो लोग रेलवे की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हर तरह के कोर्स अवेलेबल है। चाहे आप एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हो, या फिर आईटीआई के कोई भी आईटीआई के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो बच्चा, माई पाठशाला एप्लीकेशन पे आपके हर तरह के कोर्स अवेलेबल है। मैं कॉन्टेक्ट नंबर भी दे रहा हूं, छियानवे छियानवे एक सौ दो चार सौ ग्यारह। आप इस नंबर पे फोन घुमा के भी कॉल कर सकते हैं और बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, छह सिलेंडर का तो एक सौ तिरपन छह सौ चौबीस ये लिखा हुआ है, बी आंसर है ना। ओके, तो बच्चों आपको ये जो क्लास थी ना, ये सिर्फ और सिर्फ ये बताने के लिए थी कि diesel mechanic, tractor mechanic, motor mechanic vehicle, इनके लिए हमारे एप्लीकेशन पे क्लास है। आप बैच ज्वाइन करके कंप्लीट थ्योरी बैच पढ़ सकते हो। जो भी बच्चे अभी तक बैच से नहीं जुड़े, जुड़ जाइए, कंप्लीट थ्योरी बैच है और जो आपको आईटीआई के हर एग्जाम के लिए हंड्रेड परसेंट सक्सेस दिलाएगा। ओके, दूसरी बात जो है, आपको एएलपी टेक्नीशियन का पूरा फाउंडेशन बैच लेना है तो भी आप बैच ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी बैच ज्वाइन कीजिए तो जब भी कभी आपको एप्लीकेशन पे किसी भी तरह का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आपको ये कूपन कोड इस्तेमाल करना है Y O G I one zero, है ना। अभिषेक रोजार, ए, ए, मैंने ए, उसकी क्या नाम है आरईसीटी ट्रेड देख ली है। आरईसीटी ट्रेड की भी क्लास में इंजन का एक दो पार्ट और बचा है, वो खत्म हो जाएगा तो दो से चार दिन बाद आरईसीटी ट्रेड के भी क्वेश्चन सॉरी टॉपिक मैं डाल दूंगा एप्लीकेशन पे, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।